दोस्तों, आज के इस video में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप लोग अपने HDFC credit card से LIC के प्रीमियम का भुगतान या पेमेंट कर सकते हैं। HDFC bank के credit card से LIC के प्रीमियम का पेमेंट करने पर किसी प्रकार का कोई चार्जेज नहीं लगता है। साथ ही आपको HDFC bank के credit card से पेमेंट करने पर कुछ कैशबैक भी मिल सकता है। HDFC bank के credit card से LIC के प्रीमियम का पेमेंट करने के लिए सबसे पहले हम गूगल क्रोम ओपन कर लेंगे।
दोस्तों, आप यह प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप देखने के बाद अपने फ़ोन से भी कर सकते हैं।
वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही चैनल को भी Subscribe करें। यहाँ पर गूगल क्रोम ओपन करने के बाद हमें सर्च बॉक्स में LIC login लिख के सर्च कर देना है। इसके बाद हमें फर्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर एक नया पेज ओपन हो जाएगा। हमें यहाँ पर Registered User पर क्लिक कर देना है और ओके पे क्लिक कर देना है। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार से एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर हमें अपना यूज़र आईडी, नीचे पासवर्ड और इसके बाद हमें डेट ऑफ बर्थ डाल के साइन इन कर लेना है। दोस्तों, यदि आपके पास यूज़र आईडी नहीं है तो आप अपने ईमेल या फिर मोबाइल नंबर डाल के भी लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको लॉगिन करके दिखा देता हूँ। लॉगिन करने के बाद कुछ इस प्रकार का पेज हमारे सामने ओपन हो जाता है। यहाँ पर हमें ऑनलाइन पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर हमें चेक बॉक्स पे क्लिक कर देना है और चेक एंड पे पे क्लिक कर देना है। इसके बाद हमें फिर से यहाँ पर अपनी डिटेल चेक कर लेनी है और उसके बाद यहाँ पर हमें अगेन चेक एंड पे पे क्लिक कर देना है। दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हो पॉलिसी धारकों के लिए credit card से प्रीमियम भुगतान अब निःशुल्क, सुरक्षित और आसान। दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया था, credit card से पेमेंट करने पर किसी प्रकार का कोई चार्जेज नहीं लगता है। यहाँ पर पेमेंट प्रोसेस को कंटिन्यू करने के लिए चेक एंड पे पे क्लिक करेंगे। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। हम यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाएंगे और यहाँ पर credit card वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर कार्ड नंबर एंटर कर देंगे। यहाँ पर एक्सपायरी मंथ और ईयर डाल देंगे। उसके बाद सीवीवी डाल के पे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर मैं आपको अपने कार्ड की डिटेल्स डाल के दिखा देता हूँ। इसके बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे फ़ोन पर ओटीपी सक्सेसफुल भेज दी गई है। यहाँ पर हमें ओटीपी एंटर करके और सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर मैंने अपना ओटीपी एंटर कर दिया है। इसके बाद हमें सबमिट वाले बटन पर क्लिक कर देना है।
दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर पेमेंट सक्सेसफुल हो गया है। हमें यहाँ पर कुछ भी क्लिक कहीं पे भी नहीं करना है। ये आठ सेकंड में हमें वापस LIC वाले पोर्टल पर लेके चला जाएगा, अपने आप रीडायरेक्ट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा पेमेंट सक्सेसफुल हो गया है। यहाँ पर आपको यदि अपनी रिसिप्ट डाउनलोड करनी है तो यहाँ पर डाउनलोड रिसिप्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार से आपकी रिसिप्ट डाउनलोड हो जाएगी। इसे अपने फ़ोन में या अपने कंप्यूटर में सेव कर सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो से संबंधित आपका कोई भी क्वेरी हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching.